आज मैं बनाने वाली हूँ pahadi aloo ke gutke. सिंपल सी रेसिपी है और इसमें आपको मसाले को पीस के डालने की ज़रूरत नहीं है, मिक्सी की भी ज़रूरत नहीं है, मात्र 10 मिनट में बनके तैयार हो जाती है। सबसे पहले हम इसके लिए एक मसाला तैयार करेंगे। दो छोटा चम्मच यहाँ पे आपको साबुत धनिया लेना है और धनिया का इस्तेमाल करने से पहले आप इसे हल्का सा गर्म कर लीजिएगा, उसके बाद आप धनिया लीजिएगा। और एक छोटा चम्मच आपको यहाँ पे चाहिए होगा साबुत जीरा। धनिया और जीरा को यहाँ पे हम थोड़ा सा दरदरा कूट लेंगे। बहुत अच्छा टेस्ट आता है, यकीन मानिए। इस तरीके से आप एक बार बना के देखिएगा, आप उंगलियाँ चाटते रह जाएँगे। धनिया और जीरा को यहाँ पे दरदरा कूटने के बाद थोड़ी सी इसमें हमें और चीज़ें ऐड करनी है, तो दो हरी मिर्ची लीजिएगा और मोटी वाली मिर्ची का इस्तेमाल करना है जो बहुत ज़्यादा तीखी नहीं होती है। पाँच से छः यहाँ पे आप छिली हुई लहसुन की कलियाँ ले लीजिएगा और अगर लहसुन ज़्यादा मोटा है तो दो से तीन ही लीजिएगा। एक इंच अदरक का टुकड़ा लेना है। थोड़ा सा यहाँ पे आपको चाहिए होगा हरी धनिया। डंठल का इस्तेमाल आपको यहाँ पे ज़रूर करना है क्योंकि डंठल में बहुत अच्छी धनिया की खुशबू होती है। तो बस यहाँ पे सभी चीज़ों को हमें अच्छे से दरदरा कूट लेना है। चाहे तो इसे आप मिक्सी में भी ग्राइंड कर सकते हैं, लेकिन वो फ्लेवर नहीं आता है और पहाड़ी आलू में तो लोग स्पेशली कूट के ही चीज़ें डालते हैं। इसी में हम थोड़े से सूखे मसाले भी ऐड कर लेंगे। तो एक बड़ा चम्मच यहाँ पे मैं कश्मीरी लाल मिर्ची पाउडर डाल रही हूँ। ये तीखा नहीं होता है, बस सब्जी में इससे कलर बहुत अच्छा आता है, तो अगर हो तो ज़रूर डालिएगा। एक छोटा चम्मच यहाँ पे आप गरम मसाला पाउडर डाल दीजिएगा और अपनी आवश्यकता अनुसार हल्दी पाउडर। मैं यहाँ पे आधा छोटा चम्मच हल्दी पाउडर का इस्तेमाल कर रही हूँ। थोड़ा सा पानी डाल के मसालों को यहाँ पे अच्छे से मिला लें और बस सभी चीज़ों की तैयारी हो गई। चलते हैं अब फटाफट से बनाने के लिए। सब्जी को बनाने के लिए स्पेशली आप सरसों तेल का इस्तेमाल करें। तो एक चौथाई कप यहाँ पे मैंने सरसों का तेल डाल के उसे अच्छे से गर्म कर लिया है और तेल को कढ़ाई में चारों तरफ हम अच्छे से फैला लेंगे। और हाँ, अगर आपके पास लोहे की कढ़ाई हो ना तो उसी में इस सब्जी को बनाइएगा, स्वाद बहुत अच्छा आता है। तेल जब अच्छे से गर्म हो जाए, गैस का आंच धीमा कर दें। आधा छोटा चम्मच यहाँ पे आप साबुत जीरा, आधा छोटा चम्मच सरसों के दाने या फिर राई का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। थोड़ा सा यहाँ पे आप हींग ज़रूर डालिएगा और दो से तीन सूखी लाल मिर्ची डाल दीजिएगा। मैंने यहाँ पे तीखी वाली लाल मिर्ची का इस्तेमाल किया है। सरसों जीरा जब अच्छे से चटकने लगे उसके बाद आप यहाँ पे पिसा हुआ मसाला डाल दीजिएगा। तो मसाले में हमने थोड़ा सा पानी डाल के रखा था, तो जब तेल में हम मसाले को भूनेंगे तो मसाला बिल्कुल जलेगा नहीं। मसाले को डालने के बाद पहले आप इसे अच्छे से मिक्स कर लें। उसके बाद यहाँ पे आप स्वाद के अनुसार नमक डाल दें। मैं यहाँ पे डेढ़ छोटा चम्मच नमक डाल रही हूँ। और अब हमें इसकी भुनाई करनी है, तो इसे बहुत ज़्यादा हमें नहीं भुनना है, बस दो मिनट इसे हाई फ्लेम पे हमें भून लेना है। तो मसाले हमारे भुन के तैयार हो गए हैं। अब हम यहाँ पे उबले हुए आलू डाल देंगे। मैंने यहाँ पे पूरा आधा किलो आलू लिया है। आलू को उबालने के बाद मैंने छील लिया था और उसे चार पीसेस में काट लिया है।
आलू को हमें यहाँ पे मसाले के साथ अच्छे से भून लेना है, तो गैस का आंच तेज़ रखें और दो मिनट इसे हाई फ्लेम पे भून लें ताकि मसालों का जो फ्लेवर है वो आलू में अच्छे से आ जाए और मसाले आलू के साथ अच्छे से लटपटे हो जाएं। आप इस aloo ke gutke को रोटी, पराठा, पूड़ी, दाल चावल किसी के साथ भी खा सकते हैं। तो मसाले यहाँ पे आलू के साथ अच्छे से कोट हो गए हैं। अब हम यहाँ पे ताज़ा बारीक कटी हुई हरी धनिया के पत्ते डाल के मिला लेंगे और एक मिनट और भून लेंगे। गैस बंद कर देंगे और चलते हैं इसे सर्व करने के लिए। तो आज की ये रेसिपी आपको कैसी लगी मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। रेसिपी को अपने फ्रेंड्स और फैमिली में ज़रूर शेयर कीजिएगा और चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। और आप मेरे वीडियो को कहाँ से देख रहे हैं मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। तो मैं चलती हूँ इस सब्जी का आनंद उठाने अपने परिवार के साथ। मिलते हैं एक और नई रेसिपी के साथ recipe mantra में। तब तक के लिए बाय बाय।